नमस्कार, मैं SUNNY PRAKASH। आज ये अपने सफाले के फार्म हाउस पे हम लोग अपने workshop करने के दौरान आज पहली बार शूटिंग कर रहे हैं और हमारे जो आर्टिस्ट हैं, जो हमारे से सीख रहे हैं, हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हमारे ब्लॉग चैनल से भी उन्होंने सीखा है, फिर हमारे पास आया है और हमारे पास से जो ट्रेनिंग पा रहे हैं उनको लेकर एक बहुत ही अच्छी सीरीज़, बिंदिया नाम की सीरीज़ हम बनाने जा रहे हैं, जिसमें अच्छे अच्छे उम्दा कलाकार जो पहले से जिनको काम करने की हुनर थी लेकिन एक सही जगह नहीं मिल पाया रहा था, उस जगह पे इंस्पायर के रूप से इन्होंने जुड़े हैं। और एक गुरु होने के नाते मैंने जो मेरे पास है, जो तालीम मेरे पास है, जो हमने सीखा है और सीख ज़िंदगी भर लोग सीखता है, तो जो अभी हमारे पास है उसमें हम लोगों ने इनको बेहतर बनाने की कोशिश की है। उम्मीद करते हैं कि हमारे ये नए कलाकार, नए आर्टिस्ट बहुत अच्छा अभिनय करेंगे और भविष्य में हमारा नाम, इंस्पायर का नाम और ख़ुद अपना नाम बहुत ऊंचा लेके जाएंगे, बहुत अच्छे परचम को लहराएंगे और अभिनय के रूप में एक अच्छे अभिनेता अभिनेत्री बन के सामने आएंगे। यही शुभकामना हर सिखाने वाला, हर गुरु देता है, वही मैं दे रहा हूँ। और रेगुलर रेगुलर दोस्तों अभी तीन सीरीज़ हम बनाने जा रहे हैं, जिसमें से एक हॉरर वेब सीरीज़ है, एक हमारा ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है जो बिंदिया नाम से है, और एक लव स्टोरी है। तीनों के लिए हम नए कलाकार को आमंत्रित करते हैं। विगत 28 तारीख और 4 तारीख को भी हमारे नए कलाकार लोग मुंबई आ रहे हैं और उनको हम लोग अच्छा दिशा निर्देशन देके अच्छे काम के लिए प्रेरित कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम अपने टीम से आपका परिचय करवा दें। ये संजय भाई हैं जो भागलपुर से आए हैं और बहुत ही अच्छी एडिटिंग और बहुत ही अच्छा कैमरा करते हैं, तो ये साथ दे रहे हैं हमारा।
नमस्कार।
और आज इनका हुनर को देखना है, ये कितने अच्छे से उस कैमरे को और एडिटिंग को अब एक नया रूप दे के नए सीरीज को लाते हैं। और उसके बाद हम परिचय कराना चाहेंगे हमारी जो बिंदिया है, ये लड़की कहाँ से बाबू?
नमस्कार।
कल्याण से ना?
या
कल्याण के पास से आई है, निकिता नाम है इसका। बहुत कम समय पहले इसने मुझसे संपर्क किया था और बहुत ही जगह पे ये गई थी, लेकिन इसको एक अच्छा मुकाम नहीं मिल पाया था। एक होली का सॉन्ग इसने किया है और दूसरी फिल्म में ये लीड कर रही है। ये आगे क्या करना चाहती है ज़रा इनसे पूछेंगे। तो निकिता बताइए अपने बारे में, आप क्या करना चाहते हैं, कैसे आए हैं?
मुझे सर से कांटेक्ट हुआ पहले, लेकिन जब मुझे मालूम नहीं था और जब मुझे पहली बार लीड रोल मिल रहा है, वो भी बिंदिया वेब सीरीज़ में तो मैं बहुत सर का मतलब मैं बहुत सर का शुक्रिया करना चाहती हूँ कि मुझे लीड रोल मिल रहा है। Thank you so much.
ठीक है बाबू, ये हैं हमारे राहुल, जो कहाँ से, रुद्रपुर से आए हुए हैं और ये भी बहुत दिनों से भटक रहे थे, काफ़ी जगह गए लेकिन मतलब चीज़ें नहीं मिल पाई।
नमस्कार।
तो हमने बताया सबसे पहले सीखना होता है, सीख के ही आप अपने आप को उस मुकाम को हासिल कर सकते हैं। तो बेचारे अच्छे सीख रहे हैं, अच्छे डायलॉग डिलीवरी इन्होंने दिया है। अपना एक परिचय दे दीजिए।
मैं राहुल कुमार बोल रहा हूँ। मुझे सनी सर ने मुझे आगे बढ़ने का मौका दिया है, मेरे गुरु हैं और मैं ऐसे ही चाहूँगा कि गुरु मेरे साथ हमेशा साथ दें और आगे बढ़ने का सही रास्ता दिखाएँ।
और ये हमारे अगले जो कलाकार हैं ये सेठ जी हैं, इनका नाम है
नमस्कार। धनंजय कुमार।
धनंजय कुमार। और ये हमारे एक परम मित्र महेश्वरी कुमार जो राजस्थान से हैं, उनके द्वारा आए हैं और बड़ा अच्छा सपना रखे हुए हैं। पार्ट टाइम ये काम भी करते हैं, जॉब भी करते हैं और हाजीपुर पटना के पटना के पास के रहने वाले हैं। अपने बारे में बताइए भाई जरा।
मेरा नाम धनंजय कुमार है। मैं सर के बारे में जितना भी बोलूँगा वो लगभग कम है। ए, बहुत अच्छे हैं और किसी तरह की कोई भी इनके मन में भेदभाव नहीं है कि ऐसा है वैसा है। इनके बारे में जितना भी बोलूँ कम है। इसके लिए इतना पे शुक्रिया सर।
ठीक है भाई, शुभकामनाएं हैं सबके लिए। और एक विशेष इंसान से मिलाने जा रहे हैं आपको, ये हमारे कमल कुमार हैं और एमपी से आए हुए हैं। एक्चुअली इनकी कहानी बड़ी अजीबो गरीब है, इसी के लिए थोड़ा इनसे मैंने बाद में परिचय कराया। ये जो हमारा फार्म हाउस है इसका पूरा जीर्णोद्धार इनके ही हाथ में है। इन्होंने पूरा पेंटिंग से लेके सारा चीज़, हमारा स्विमिंग पूल, ये सब सब कुछ यही बनाने वाले हैं। और इन्होंने सर्च किया था गूगल पे, हमें इनसे मिले हैं और इन्होंने बहुत निस्वार्थ भावना से कहा था कि सर आप जितना भी काम करा लो लेकिन मेरे को कलाकार बना दो। और आज हम इनके साथ पहली बार शूट कर रहे हैं। कमल कुमार कुछ बोलना चाहेंगे तो अपने बारे में बताइए, कहाँ से हैं, क्या हैं?
जी, मेरा नाम कमल सिंह है, मैं एमपी से हूँ। गरीब फैमिली से बिलोंग करता हूँ मैं। जी, हमारे ये सन्नी सर है, उनसे मैं मिला, काम भी करता हूँ मैं मुंबई में टाइल व्हीलिंग का, तो उन्होंने बताया मेरे फार्म हाउस में काम करिए, तो उसके पास मैं काम किया और अच्छे से आज मुझे मौका मिल रहा है।
बहुत बहुत इनको शुभकामना इंस्पायर की पूरी टीम देती है। बहुत बड़े मिस्त्री के साथ बहुत बड़े कलाकार भी बन जाएं ये। और एक विशेष आदमी है जिनका नाम praduman कुमार है, ये अभी उधर छिपे हुए हैं और अपना उर्फ नाम महाकाल यादव इन्होंने खुद रख लिया है। और चार साल से, विगत चार साल से ये मुंबई आए हुए हैं और इन्होंने कसम ले लिया है दोस्तों कि जब तक ये एक आर्टिस्ट नहीं बनेंगे तब तक ये घर नहीं जाएंगे। और बहुत खराब परिस्थिति में दो साल लॉकडाउन में इन्होंने गुजारा है मुंबई में। इनको छोटे-छोटे जॉब करने पड़े हैं। एज ए सिक्योरिटी गार्ड इन्होंने चौबीस घंटे वर्क किया है और जब हमसे मुलाकात हुई है तो इन्होंने कहा कि ठीक है सर, जब तक कुछ नहीं होगा हम इधर ही रहेंगे। हम बोले भाई अभी मत आइए, बाद में आइएगा। तो इन्होंने बोला नहीं, हम जॉब छोड़कर आपके पास आ रहे हैं और फुल टाइम हम बस एक्टिंग को देना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि एक अच्छे कलाकार बन के हम अपने घर वापस हों, जो सपना लेकर हम आए थे। praduman, अपना परिचय दीजिए और बताइए आप क्या करना चाहते हैं।
मैं नमस्कार सभी दर्शकों को, और मेरा नाम praduman यादव है और मैं बिहार मधेपुरा जिला के रहने वाला हूँ। तो मैं मुंबई में 18 में आया और 18 से काफ़ी स्ट्रगल किया और सर का मैंने देखा यूट्यूब पे, और देखने के बाद मुझे लगा सर रियली में सबको काम दे रहे हैं, तो मैं यहाँ पे आए सर से कांटेक्ट करके। और सर यहाँ पे अभी मुझे मतलब एक अच्छे से रोल दिए हैं बिंदिया में, और सर के साथ जुड़े हैं, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे यहाँ पे।
आपका भी परिचय कराओ।
और मुझे ये लग रहा है कि सर एक अच्छे एक्टर बनाएंगे और ये इनको मैं गुरु मान रहा हूँ, जो कि हमारे सर का नाम ये सर हैं SUNNY PRAKASH ji, director plus producer.
बता दो आगे से।
बस इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं बोलना चाहूँगा।
और इनके लिए भी शुभकामना है। और ये देखिए हमारे सतीश बाबू हैं जो कमल कुमार मिस्त्री जी हैं, उनके हेल्पर के रूप में आए हैं। लेकिन कहा जाता है कि जैसा संगत होता है वैसा ही उनका वो हो जाता है। तो पंद्रह दिन से ये कलाकारों के बीच में रह के थोड़ा थोड़ा डायलॉग बोलना सीख गए हैं, एक छोटा मोटा रोल निभा रहे हैं। देसी ठा-, अ, देसी ठेका है इनका इस शॉर्ट, शॉर्ट फिल्म में, और बहुत दबंग ठेकेदार हैं ये सतीश जी। थोड़ा स्माइल करते रहो यार, ये चीज़ है। और कैमरा पकड़ लीजिए। फिल्म को जो निर्देशित कर रही हैं स्मिता सना जी, हमारी फिल्म की अभिनेत्री, जिन्होंने अच्छे अच्छे फिल्म दिए हैं, पश्चाताप जैसा, अ, लुक दिया है जिसको अब मुझे गर्व है। परवाह फिल्म आई है, इनकी दो फिल्में आगे आने को तैयार है, जो अभागा और देवता है, जो अगले पंद्रह तारीख से शूटिंग पे जाने वाले हैं। बंगाल में बहुत अच्छा काम करने के बाद ये इंस्पायर से दो साल से जुड़ी हुई हैं। और आज एक नया अध्याय चालू ये होने वाला है कि इन लोगों को, जो लोग आज हमारे यहाँ नए आए हुए हैं, वो पिछले सात साल से इन्होंने छः साल से जो एक्सपीरियंस, अ, अपने पास लिया है उसको ये शेयर करेंगे एज ए निर्देशक के रूप में, एज ए डायरेक्टर के रूप में। बिंदिया वेब सीरीज लेके आ रही हैं स्मिता भौमिक डायरेक्टर। आप इनसे बात करें और देखें हम लोग कैसा शूट करते हैं।
नमस नमस्ते दोस्तों, एज you know मैं मेरा एक्टिंग वाला नाम है स्मिता सना, लेकिन एक्चुअल में मेरा नाम स्मिता भौमिक है। और आज मैं इंस्पायर से जुड़ के मैंने बहुत सारा अच्छा अच्छा काम किया है, आप लोगों ने देखा ही होगा। तो ये बात है कि आज मैं एक बहुत अच्छा काम करने जा रही हूँ, डायरेक्शन। तो अब तक का मेरा जितना एक्सपीरियंस है एक्टिंग करियर का, जो भी मैंने अच्छे अच्छे लोगों के साथ, अच्छे अच्छे सेलिब्रिटीज़ के साथ जो भी मैंने काम किया, जितना मुझे अच्छे अच्छे डायरेक्टरों के साथ जो भी एक्सपीरियंस मिला, तो Today I will follow this. तो आज एक बहुत अच्छा हम लोग काम करने वाले हैं, कुछ अवार्डेड टाइप का ये फिल्म होने वाला है। एक डार्क शेड का मूवी है बिंदिया, एक लड़की का तकलीफ, मतलब उसके मतलब प्रॉब्लम्स के ऊपर हम लोग ये कहानी बना रहे हैं।
गरीबी से जूझते हुए उन्होंने अपने सपने को कैसे बरकरार रखा,
हाँ हाँ, कैसे सपने को बरकरार रखा, उसकी छोटी छोटी ज़रूरतें कैसे एक हम लोग के पास जो आसानी से मिल जाता है वो चीज़ उसको आ, मिलना कितना मुश्किल है, और वही चीज़ उसको मिल जाता है तो कितनी बड़ी खुशी होती है। ये फिल्म बस वही चीज़ हम लोग को दिखाएगी कि छोटी छोटी चीज़ें जिससे हम लोग परहेज करते हैं कि अरे ये तो मेरे पास है, सबके पास है, लेकिन वो भी चीज़ें मिलनी किसी के लिए कितनी मुश्किल होती है, वही चीज़ हम दिखाएंगे। और मैं अपने बारे में बोलना चाहूँगी कि एक एक्ट्रेस के साथ मैं थोड़ा राइटिंग और थोड़ा डायरेक्शन, ये सब मेरे अंदर में शौक था या मतलब करने का इच्छा था, तो कोई भी प्लेटफॉर्म नहीं ये जगह मेरे को देता जो इंस्पायरर ने मुझे दिया है। सिर्फ मैं एज एन एक्ट्रेस मैं स्टेबल हूँ, लेकिन एज एन डायरेक्टर मैं और कोई प्लेटफॉर्म में जाके नहीं मेरा सपना पूरा कर सकती थी। सिर्फ इंस्पायरर और SUNNY PRAKASH जी ही ये पूरा कर सकते हैं, नए कलाकारों को आगे बढ़ा सकते हैं, नए डायरेक्टर को आगे बढ़ा सकते हैं, या कोई भी अगर सपना देख रहा है आगे बढ़ने के लिए और उसका शुरुआती अध्याय है, तो मैं मैं दिल से बोलूँगी कि इंस्पायरर ज्वाइन कीजिए।
तो इनको डायरेक्टर के रूप में आज एक नई शुरुआत करनी पड़ रही है, उसके लिए भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। हम ज़रूर चाहेंगे स्मिता जी कि आप एक मल्टी टैलेंटेड वर्क करें। स्मिता भौमिक एक्ट्रेस, स्मिता भौमिक राइटर और स्मिता भौमिक डायरेक्टर। ये फिल्म की शुभकामना मैं देता हूं और चाहता हूं तरक्की करे और ये लोग जो नए कलाकार हैं वो बहुत बहुत ही अच्छा चीज़ों को पेश करें।
बस आप लोग का आशीर्वाद चाहिए। सब ओबीडिएंट है, बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं।
और हम लोग गणपति पूजा करके ये शुरू कर रहे हैं।
हम्म, चलिए चलिए आइए, पूजा करते हैं, पूजा करते हैं।
नमस्कार।